एक बार दबाना। एक बार सभी ऑडियंस और स्टूडेंट्स को मेरा फिर नमस्कार। इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज हम फिर विधि प्रथम वर्ष की कक्षाओं को आगे बढ़ाएँगे। जैसा कि अपन पिछले कुछ वीडियो जिसके माध्यम से या वीडियो सीरीज के माध्यम से विधि प्रथम वर्ष के लिए अपकृत्य की चर्चा कर रहे हैं, अपकृत्य विधि की, और अपकृत्य विधि के एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में पिछली चार पाँच कक्षाओं से अपन अध्ययन कर रहे हैं। वन बाई वन एक एक क्लास में एक एक एक्सेप्शन की अपन चर्चा कर रहे हैं। आज की इस कक्षा में अपन जिस एक्सेप्शन की चर्चा करेंगे, जिस अपवाद की चर्चा करेंगे, वो अपवाद आपके सामने <clears throat> स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, वो है mistake, भूल। देखो यहाँ भूल की अपकृत्य विधि में क्या स्थिति है, तो इस बात को मैंने आपके सामने तीन मोटे-मोटे बिंदुओं में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। आप थोड़ा सा इनको ध्यान से देखेंगे। इसमें देखो पहली बिंदु को अपन देखते हैं, वो क्या है, अपकृत्य की किसी भी कार्रवाई में सामान्यतः भूल प्रतिरक्षा के रूप में स्वीकार्य नहीं है, चाहे वह तथ्य की भूल या विधि की भूल हो। देखो यहाँ आपने पीछे कई जगह mistake या भूल के बारे में पढ़ा है, तो देखो भूल जो है वो दो प्रकार की होती है, तथ्य की भूल और विधि की भूल। यहाँ जैसे आपने कॉन्ट्रैक्ट लॉ में भी पढ़ा है, वहाँ आपको देखने को मिला है कि तथ्य की भूल जो है वो क्षम्य है, माफी योग्य है, लेकिन विधि की भूल किसी भी शर्त पर माफी योग्य नहीं है। या यूँ कह सकते हैं कि कानून प्रत्येक व्यक्ति से ये अपेक्षा रखता है या राज्य प्रत्येक व्यक्ति से ये अपेक्षा रखता है कि उसका हर नागरिक जो है राज्य के कानून या विधि को जानता होगा, और हम कहीं भी ये तर्क नहीं दे सकते कि मुझे इस कानून का या इस विधि का ज्ञान नहीं था। तो यहाँ इस लाइन में महत्वपूर्ण बात जो देखने लायक है वो ये शब्द है, इसको गौर करेंगे। देखो अपकृत्य की किसी भी कार्रवाई में सामान्यतः भूल प्रतिरक्षा के रूप में स्वीकार्य नहीं है, चाहे वह तथ्य की भूल हो या विधि की भूल हो। यहां से कई बार कई तरह के सवाल, तो देखो ये चीज है जनरली, इसका मतलब ये नहीं है कि ये एक अपने आप में अल्टीमेट रूल है, शाश्वत नियम है, या यूँ कह सकते हैं कि इस सेंटेंस का मतलब ये नहीं है कि अपकृत्य विधि में mistake को एक्सेप्शन के रूप में रखा ही नहीं जाएगा, लेकिन जनरली अमूमन या सामान्यतः जो mistake जो है उसको अपकृत्य के बचाव में या अपवादों में नहीं रखा जाता है। फिर कौन सी भूल की बात, तो अपकृत्य विधि में तथ्य और विधि दोनों ही भूलों के बारे में एक जैसा सामान्य नियम है। कहने का मतलब है कि चाहे भूल तथ्य की हो चाहे विधि की हो, उसे बचाव के रूप में न्यायालय द्वारा स्वीकार नहीं किया जाएगा।
यहाँ एक बार फिर जोड़ देंगे सामान्यतः, इसका मतलब ऐसी कोई एक्सेप्शनल कंडीशन हो सकती है जिसमें mistake को टॉर्ट में बचाव के रूप में या अपवाद के रूप में स्वीकार किया जा सकता है। दूसरे बिंदु को आप देखेंगे, <clears throat> जब कोई व्यक्ति जानबूझकर किसी अन्य व्यक्ति के अधिकारों के साथ हस्तक्षेप करता है तो उसका यह कहना प्रतिरक्षा के अभिवाक के रूप में स्वीकार नहीं किया जाएगा कि उसने ईमानदारी के साथ ये विश्वास किया था कि ऐसा करना उसके लिए औचित्यपूर्ण है, जबकि ऐसा कोई भी औचित्य वहाँ विद्यमान नहीं था। देखो यहाँ इसमें खास बात क्या है, जब कोई व्यक्ति जानबूझकर किसी अन्य व्यक्ति के अधिकारों के साथ हस्तक्षेप करता है तो उसका यह कहना प्रतिरक्षा के अभिवाह के रूप में स्वीकार नहीं किया जाएगा कि उसने ईमानदारी के साथ ये विश्वास। तो देखिए यहाँ ऑनेस्ट और बोनाफाइड, ये दो शब्द देखना कई जगह अपन विधि में ये देखते हैं कि अगर हम किसी के प्रति ईमानदारी और सद्भाव पूर्वक विश्वास के साथ किसी कार्य को करते हैं तो वो सब जगह आपको अपवाद में मिलता है। लेकिन यहाँ अगर हम जानबूझकर किसी के अधिकारों का हनन कर रहे हैं तो ऑनेस्टी या बोनाफाइड इंटेंशन में काम करने का तर्क जो है उसको न्यायालय स्वीकार नहीं किया जाएगा। देखो, जबकि ऐसा कोई भी औचित्य वहाँ विद्यमान नहीं था। मेन चीज ये है कि अगर हम किसी के अधिकारों का बिना किसी औचित्य के, बिना किसी वजह के, बिना किसी कारण के हनन करते हैं या उसका अतिक्रमण करते हैं, और जब न्यायालय में हमें दायित्वाधीन ठहराने की कोशिश की जाती है तो हम इस बात का तर्क देते हैं कि मैंने ईमानदारी के साथ विश्वासपूर्वक औचित्यपूर्ण तरीके से ये कार्य किया और मुझे पता नहीं था कि उसके अधिकारों का हनन हो रहा है, तो इस तर्क को क्या न्यायालय स्वीकार करेगा? नहीं, न्यायालय इस बात को स्वीकार नहीं करेगा। तीसरी बात देखो इसमें महत्वपूर्ण जो है वो ये है कि उपरोक्त नियम के कुछ अपवाद हैं। देखो इन दोनों से जो गोल्डन रूल उभर कर हमारे सामने आता है, इन दोनों का ये मेन चीज है, इन दोनों से गोल्डन रूल उभर कर ये आता है कि अपकृत्य विधि में mistake को बचाव के रूप में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। लेकिन इसके एक्सेप्शन क्या है? इसके एक्सेप्शन में देखो ये तीसरे वाली लाइन, उपरोक्त नियम के कुछ अपवाद भी हैं। जब प्रतिवादी ये प्रदर्शित करके करे कि उसने ईमानदारी से परिपूर्ण परंतु भूल से विश्वास करके ऐसा कार्य किया था। उदाहरणार्थ विद्वेषपूर्ण अभियोजन के अपकार में ये आवश्यक है कि प्रतिवादी ने विद्वेषपूर्ण ढंग से और किसी युक्तिपरक कारण के बिना कार्य किया हो, और यदि किसी निर्दोष व्यक्ति का अभियोजन भूल से किया गया है तो वह कार्यवाही योग्य नहीं होगी। इसी प्रकार किसी कथन की सत्यता का ईमानदारी पूर्वक विश्वास छल की कार्यवाही के वास्ते एक अच्छी प्रतिरक्षा है। तो देखो, ये कुछ एग्जाम्पल दिए गए, अपने आप में एक अल्टीमेट सामग्री नहीं है, या अंतिम रूप से इस तथ्य को अपन इसी भाषा में स्वीकार नहीं करेंगे। जैसे इसमें विद्वेषपूर्ण अभियोजन की कार्यवाहियों में mistake जो है वो एक अच्छा अपवाद साबित हो सकती है, या फिर जैसे ईमानदारी से अपन किसी के विरुद्ध कार्यवाही कर रहे हैं जिसकी सत्यता का हमें विश्वास है, तो वहाँ यदि अपने से किसी प्रकार की mistake हो जाती है या बाई mistake ऐसा होता है तो उसे अपकृत्य विधि में प्रतिवाद के रूप में हम रख सकते हैं और स्वीकार किया जा सकता है। तो यहाँ देखो, इस वीडियो में खास चीज जो अपन ने देखी है उसकी समरी अपने सामने यह आएगी कि क्या mistake एक सामान्य नियम के रूप में अपकृत्य विधि में सामान्य अपवाद के रूप में स्वीकार्य है, then इसका उत्तर होगा नहीं। कहने का मतलब कि जनरल या सामान्य परिस्थितियों में या सामान्यतः न्यायालय जो है वो mistake को अपकृत्य का अपवाद स्वीकार नहीं करता है, चाहे फिर वो भूल या mistake जो है वो अपनी तथ्य की हो या विधि की हो। लेकिन इसमें कुछ परिस्थितियां ऐसी हो सकती हैं जिनमें न्यायालय अपकृत्य के वाद में mistake को एक प्रतिवाद के रूप में स्वीकार कर सकता है। इस प्रकार ये एक सामान्य अपवाद तो नहीं कह सकते, लेकिन बहुत ही रेयर केस में इस अपवाद को न्यायालय जो है वो प्रतिवाद के रूप में स्वीकार कर सकता है। इस प्रकार आज की इस कक्षा में या इस वीडियो के माध्यम से अपन ने अपकृत्य के एक और अपवाद के बारे में चर्चा की है और इसी प्रकार अपन आगे की सीरीज में बचे हुए अपवादों के बारे में चर्चा करते रहेंगे। इसलिए इसके लिए आप लगातार वीडियो सीरीज के संपर्क में बने रहें। Thank you so much.